आकाश में उड़ने वाले पंछी को भी अपने घर की याद आती है। ये कथन है उपन्यास सम्राट युग निर्माता प्रेमचंद जी के। ठीक इसी प्रकार से एक दिन भवानी प्रसाद मिश्र जी को भी घर की याद आ रही है, तो उन्होंने एक कविता रच डाली, शीर्षक Ghar Ki Yaad से। नमस्कार, हिंदी कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज हम Ghar Ki Yaad कविता के बहुविकल्पी प्रश्नों को दोहराने वाले हैं, तो चलिए प्रारंभ करते हैं कविता के प्रश्नोत्तर Ghar Ki Yaad. पहला प्रश्न, जैसा कि आप सब जानते हैं, Ghar Ki Yaad कविता किसके द्वारा रचित है? विकल्प भवानी प्रसाद मिश्र, शिवमंगल सिंह सुमन, सुमित्रा नंदन पंत या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो इसका जवाब तो पता ही है आप सबको, इसका जवाब है भवानी प्रसाद मिश्र। दूसरा प्रश्न, कवि ने Ghar Ki Yaad कविता कहाँ लिखी थी? छात्रावास में, विदेश में, कारागार में या विद्यालय में? तो इसका सही जवाब है कारावास में। महात्मा गांधी जी के विचारों के अनुसार शिक्षा देने के विचार से एक स्कूल खोलकर अध्यापन कार्य शुरू किया और उस स्कूल को चलाते हुए 1942 में इन्हें गिरफ्तार किया गया। तभी मिश्र जी ने ये कविता लिखी कारावास में। प्रश्न संख्या तीन, भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म किस सन में हुआ? 1911, 1913, 1912 या 1914? तो सही जवाब है 1913। कवि भवानी प्रसाद मिश्र की मृत्यु कब हुई? 1982, 1983, 1984 या 1985? तो सही जवाब है 1985। प्रश्न संख्या पाँच, निम्न में से किस कवि को कविता का गांधी कहा गया है? शिवमंगल सिंह सुमन, भवानी प्रसाद मिश्र, सुमित्रा नंदन पंत या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला? तो इसका सही जवाब है भवानी प्रसाद मिश्र। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भवानी प्रसाद मिश्र को किसका गांधी कहा गया है? कविता का, कविता, नाटक, निबंध, कहानी, आपको कुछ भी ऑप्शन में दिया जा सकता है, तो हम लिखेंगे कविता का। और ये प्रश्न आता है कि किस कवि को कविता का गांधी कहा गया है, तो याद रखना बच्चों, भवानी प्रसाद मिश्र। प्रश्न संख्या छः, किस आंदोलन में भाग लेने के कारण मिश्र जी को जेल जाना पड़ा? भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन या खिलाफत आंदोलन? तो इसका सही जवाब है भारत छोड़ो आंदोलन। कब जाना पड़ा? 1942 में। कौन सा आंदोलन था वो? भारत छोड़ो आंदोलन।
प्रश्न संख्या सात, भवानी प्रसाद मिश्र जी को भारत सरकार ने किस उपाधि से सम्मानित किया था? पद्मश्री, मध्य प्रदेश शिखर सम्मान, साहित्य अकादमी पुरस्कार या उपरोक्त तीनों? तो इसका सही जवाब है उपरोक्त तीनों। तीनों ही पुरस्कारों से उन्हें सम्मानित किया गया है। प्रश्न संख्या आठ, कवि की आस्था किस विचारधारा में थी? मार्क्सवादी, साम्यवादी, गांधीवादी या साम्राज्यवादी? तो इसका सही जवाब है गांधीवादी, क्योंकि कवि गांधी जी के विचारों से बहुत अधिक प्रभावित थे। प्रश्न संख्या नौ, रात भर पानी गिरने की तुलना कवि ने किससे की है? नदी की धारा से, झरने के प्रवाह से, कवि के प्राण और मन के घिरने से, रात भर जागने वाले व्यक्ति से। तो इसका सही जवाब है कवि के प्राण और मन के घिरने से। काव्य पंक्ति है, रात भर गिरता रहा है, प्राण मन घिरता रहा है। प्रश्न संख्या दस, कवि ने घर को किससे भरा पूरा बताया है? अन्न से, धन से, खुशियों से या परिवार से? तो इसका सही जवाब है खुशियों से। कवि कहते हैं, घर की मुझसे दूर है जो, घर खुशी का पूर है जो। पूर मतलब क्या होता है? वह घर जो परिपूर्ण है, यानी कि खुशियों से भरा पूरा है। कवि के कितने भाई हैं? तीन, चार, दो या पांच? तो कवि के चार भाई हैं। भवानी प्रसाद मिश्र जी ने कविता में अपनी कितनी बहनें बताई हैं? एक, दो, तीन या चार? तो इसका सही जवाब है चार। कवि कहते हैं कि घर में सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और चार भाई चार बहनें, भुजा भाई प्यार बहनें, कि भाई भुजा के जैसे हैं और बहनें प्यार के जैसे। कवि को जेल जाने के पश्चात अपना घर कैसा लग रहा था? खुशियों का, परिताप का, शादी का या किसान का? तो इसका सही जवाब है परिताप का। परिताप का शाब्दिक अर्थ क्या है? अत्यधिक दुख। कवि जब जेल में हैं तो उन्हें Ghar Ki Yaad आ रही है। अगला प्रश्न, कवि ने भाई को क्या कहा है? वज्र, फूल, आलोक या भुजा? तो इसका सही जवाब है भुजा। कवि ने बहन को क्या कहा है? प्यार, त्याग, संघर्ष या उत्साह? तो इसका सही जवाब है प्यार। कवि कहते हैं ना कि बुझा भाई प्यार बहने। मैंने ऊपर भी बताई थी ये पंक्ति आपको कि भाई भुजा के जैसे हैं और बहनें प्यार के जैसे।
प्रश्न संख्या सोलह है, भवानी प्रसाद मिश्र की माँ कैसी थी? शिक्षक, अनपढ़, सुशिक्षित या अधिकारी? तो कवि की माँ अनपढ़ थी, बिना पढ़ी लिखी। कवि की माँ का पत्र कवि को क्यों नहीं आता था? वह कवि से नाराज थी, वह अनपढ़ थी, वह कवि को प्यार नहीं करती थी, या उसके पास कवि का पता नहीं था? तो जैसा मैंने ऊपर बताया कि कवि की माँ अनपढ़ थी तो उसे पढ़ना लिखना नहीं आता था, तो वो कवि के पास पत्र कैसे भेजती? तो सही जवाब है वह अनपढ़ थी। प्रश्न संख्या अठारह है, कवि को एक क्षण भी क्या नहीं व्यापा? दुख, बुढ़ापा, अकेलापन या क्रोध? तो इसका सही जवाब है बुढ़ापा। व्यापा का अर्थ क्या होता है? महसूस होना, कि उसके पिताजी को अब तक क्या नहीं महसूस हुआ एक क्षण के लिए भी, तो उनके पिता को बुढ़ापा एक क्षण के लिए भी महसूस नहीं हुआ। प्रश्न संख्या उन्नीस, जो अभी भी दौड़ जाए, जो अभी भी खिलखिलाए, पंक्ति किसकी ओर संकेत करती है? कवि की माँ की ओर, कवि के पिताजी की ओर, कवि के भाई की ओर या स्वयं कवि की ओर? तो इसका सही जवाब है कवि के पिताजी की ओर। प्रश्न संख्या बीस, कवि के पिता का बोल कैसा था? कोयल के समान मधुर, शेर के समान, बादल की भयंकर गर्जन के समान या बिजली की कड़क के समान? इसका सही जवाब है बादल की भयंकर गर्जन के समान। कवि अपने पिताजी के बारे में कहते हैं, बोल में बादल गरजता, मतलब वो जब बोलते हैं तो ऐसा लगता है जैसे बादल गरज रहे हों। प्रश्न संख्या इक्कीस, कवि के पिता के काम की शैली के सामने कौन लज्जित होता था? शेर, कोयल, बादल या तूफान? सही जवाब है तूफान। प्रश्न संख्या बाईस, पिता कितने दंड करते हैं? रोजाना वो कसरत करते समय कितने दंड लगाते थे? एक सौ, दो सौ, एक सौ साठ या दो सौ साठ? तो सही जवाब है दो सौ साठ। प्रश्न संख्या तेईस, कवि के पिता किसका नाम लेकर रो पड़े होंगे? दूसरे, तीसरे, चौथे या पांचवें? तो यहाँ पर सही जवाब है कवि के पिता पांचवें बेटे का नाम लेकर रो पड़े होंगे। कवि के पिता ने स्वर्ण बेटे किसे कहा है? कवि को, कवि के भाइयों को, देशभक्तों को, सैनिकों को? तो सही जवाब है कवि के भाइयों को।
प्रश्न संख्या 25, पिताजी सोने पर सुहागा किसे कहते थे? कवि के छोटे भाई को, स्वयं कवि को, कवि के बड़े भाई को या कवि की बहन को? तो सही जवाब है कवि को। कवि के पिताजी सोने पर सुहागा कवि को कहते हैं। प्रश्न संख्या 26, हेटे का क्या अर्थ है? गौण, छोटा, नीच या खतरनाक? तो इसका सही जवाब है गौण। प्रश्न संख्या 27, पांव पीछे हटाना का क्या अर्थ है? पांव के बल चलना, पीछे की ओर जाना, प्रण व वचन का पालन न करना या उल्टे पांव चलना? तो इसका सही जवाब है प्रण व वचन का पालन न करना। अगला प्रश्न, माँ की कोख कब लज्जित होती? जब कवि आंदोलन में भाग न लेते, यदि कवि कविता न लिखते, यदि कवि जेल से भाग जाते या फिर कवि गीत न गाते। तो इसका सही जवाब है कवि की माँ की कोख तब लज्जित होती जब कवि आंदोलन में भाग न लेते। प्रश्न संख्या 29, कवि अपना संदेश किसके माध्यम से भेजना चाहते हैं? डाकिए, बादल, देशभक्त या अपने मित्र? तो इसका सही जवाब है बादल, क्योंकि कवि कारागार में है और जब वो देख रहे हैं कि बाहर बारिश हो रही है तो वो बादलों को अपना दूत बनाकर भेजना चाहते हैं ताकि वो संदेश जो यहाँ से वो दे रहे हैं वो संदेश उसके माता-पिता या भाई-बहनों तक पहुँच सके। तो संदेश बादल के माध्यम से पहुँचाना चाहते हैं। कवि ने यह कविता किस ऋतु में लिखी है? अभी मैंने जवाब बता दिया आप लोगों को। वसंत, ग्रीष्म, शरद या वर्षा? बाहर क्या हो रही थी? बारिश हो रही थी और कवि ने यह कविता वर्षा ऋतु में लिखी है। प्रश्न संख्या 31, जेल में कवि क्या करने में व्यस्त रहता है? बागवानी, दस्तकारी, चित्रकारी या कातने में? तो यहाँ पर सही जवाब है कातने में, क्योंकि कवि गांधी जी से बहुत अधिक प्रभावित हैं और गांधी जी चरखा चलाते थे और यहाँ पर वो भी कातने में ही व्यस्त है। प्रश्न संख्या 32, जेल में कवि का वजन कितने सेर है? 40 सेर, 50 सेर, 60 सेर या 70 सेर? तो यहाँ पर कवि ने स्वयं बताया है कि उनका वजन 70 सेर है। जेल में कवि किससे भागता है? अंधकार से, आदमी से, शोर से या बंदूक से? तो इसका सही जवाब है आदमी से।
किसकी गोद में सिर रख लेने से व्यक्ति के सभी दुख दर्द समाप्त हो जाते हैं? माँ, दादी, पिता या दादा? तो इसका सही जवाब है माँ, कि माँ की गोदी में सर रख लेने से सभी दुख दर्द समाप्त हो जाते हैं। प्रश्न संख्या पैंतीस, प्रस्तुत कविता में किसका मानवीकरण हुआ है? फागुन, कार्तिक, हवा या सावन? तो इसका सही जवाब है सावन। कवि कहते हैं, हे मेरे सजीले हरे सावन। अगला प्रश्न, प्रस्तुत कविता में किस रस की अधिकता है? करुण रस, शांत रस, अद्भुत रस या रौद्र रस? तो इसका सही जवाब है शांत रस। प्रस्तुत कविता में किस भाषा का प्रयोग हुआ है? अवधी, ब्रज, खड़ी बोली या राजस्थानी? तो इसका सही जवाब है खड़ी बोली। नई कविता के दौर में जितनी भी कविताएं लिखी गई हैं वो सभी खड़ी बोली में हैं। प्रस्तुत कविता में किस गुण का प्रयोग किया गया है? प्रसाद, ओज, माधुर्य ये कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है प्रसाद गुण। और अब हम अंतिम प्रश्न पर आते हैं। कविता में मुहावरों के अत्यधिक प्रयोग के कारण किस शब्द शक्ति का सर्वाधिक प्रयोग हुआ है? अमिधा, लक्षणा, व्यंजना या किसी का नहीं? तो इसका सही जवाब है लक्षणा शब्द शक्ति। यहीं पर हमारे सारे प्रश्नोत्तर समाप्त होते हैं। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।